हेलो डियर स्टुटेंट्स, इस वीडियो में डिसक्स करने बले हैं अबाबवात जाव्टेस्ट, यह चाव्टेस्ट बड़ा इंपोर्टैंट है यह स्ट्रक्ट्रल हमारे जो ब्रेक काजयत है कंबा डैटा में उस टेस्टिंग के लिए होता है टेस्टिंग for structural all parameter stability of regression model ठीक है अब structural या parameter stability कितनी है ठीक है टेस्टिंग क्या करने हमें टेस्टिंग टेस्टिंग का स्ट्रुटरल और बूरमेटर्पिर शिली it डेस्टिंग टेस्टिंग और आन्यू टेstatिम और्बैस्टिंग ए्लिएक है ठीक है और इस तरह का structural और parameter stability हम time series data में देखेंगे अब यहाँ पे मैं एक हलका साब को एक example देता हूँ कि जैसे मैं एक regression लिख रहा हूँ यहाँ पे एक yi लिख रहा हूँ ठीक है यहाँ पे मैं एक alpha लिख रहा हूँ alpha a1 ठीक है alpha a2 मतलब alpha 2 और यह x xt प्लस ut लिख रहा हूँ ठीक है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह जो y का value है हमारा जो कि dependent variable उसका value काफी जादा जो है x t पे depend कर रहा है एक्स की value पे depend कर रहा है ठीक है तो अब यहाँ पे आपको देखना है कि मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि मैं पिछले 19 जैसे मैं for example मैं 1974 5 से लेके मैं 1995 96 तक का data ले रहा हूँ और इन दोनों variable के बीच मैं relationship देख रहा हूँ ठीक है अब यह ऐसा भी तो हो सकता है कि यह जो है throughout the period यह जो हमारा जो alpha 2 है यह पूरे period में same न रहे ठीक है बीच बीच में कुछ ऐसी policies change आ जाती है उससे जो है यह true relationship को represent न करें ऐसा भी हो सकता है ठीक है तो इसी को कह रहा है हम structural break कहते हैं तो यह क्या होता है external forces आ जाती है जैसे oil price बढ़ गए policies change हो गई ठीक है तो उसमें क्या हो जाता है कि यह relationship hold नहीं करता है फिर यह relationship को हम एक इस तरह से एक ही parameter से represent नहीं कर सकते हैं अगर आपको saving देखना है saving rate देखना है आपको 2000 2010 से 2024 के बीच का saving देखना है ठीक है तो यहां पर कि आप disposable income जैसे मैं y को saving देख लेता हूं बचाएगा वो कुछ अलग picture बचाएगा और 2020 के बाद का जो data होगा थोड़ी अलग picture बचाएगा इसलिए हम same coefficient का use नहीं कर सकते दोनों period के लिए ठीक है तो same coefficient cannot be used for representing two different period ठीक है अगर हम दोनों एक ही coefficient का यूज करने तो इसका मतलब क्या करने हम यह restriction इंपोज करने है एक तरह का ओके तो यहां पर एक तरह का यह restriction हो गया है जैसे मैं एक example यहां पर ले रहा हूं कि एक यहां पर एक saving or disposable income का बताया गया है ठीक है तो पहला time period क्या है पहला time period आ गया हमारा यह 75 से स्वरी 75 76 से लेकर कहां तक है यह लिया है 88 89 ठीक है क्योंकि इंडिया में 91 में लिवरिलाइजेशन आया globalization की policies आई ठीक है तो उसके कारण के हो गया थोड़े parameter बदल जाते हैं तो इसके लिए हम इस period के लिए जो data हम use कर रहे हैं वो कर रहे हैं हम yt को कैसे कर रहे हैं इसको कर रहे हैं जैसे यह alpha 1 ठीक है इसको alpha sorry यह lambda 1 plus यह lambda 2 और यह xt लिख ले लेता हमें plus यह हमारा क्या जाता है error time ठीक है इसी तरह दूसरा period ले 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 लेते हैं Dужra period क्या है हम EAT 89 89 90 से हम कितना ले ले लेते हैं यह 95-96 ले ले लेते हैं ठीक है 95-96 के बीच में इस दूसरे अफिर और यहीड गए तो इस पेरियोड में कैसे ले लीते हैं कुछ भी की लेने, पूरे पेरिड क्या है, 75 से लेकर, आपको 95-96 सक जो भी है, उसका एक ही लेने है, ठीक है, इसको मैं yt करके ऐसा कर देता हूँ, यह मैं alpha कर देता हूँ, यह अलफा 2, x t, plus ut, ठीक है, तो एक यहाँ पे कै की है, मैंने यहां पे मैंने फिफ्टीन येर का लिया और यहां पे मैंने सेवन येर का लिया और नीचे क्या है दोनों को जोड़ देते हैं तो क्या जाएगा है यह टूंटी टू येर का ले लिए ठीक है यहां पे मैंने एक ही ले लिए और यहां पे अलग लग ले लिए ठीक है तो restricted को हुआ है यह वाला पार्ट अमारा restricted हुआ क्योंकि हमने एक restriction बना लिए यह बीटा उट इस इम ही है सारे पेरेड के लिए ठीक है जब साबर के लिए सेम आइन तो restricted यह बार वा लास्ट बारा ठीक है हमने consumption लेनी एक तरह का restriction पर उपर वाले में restriction नहीं हमने अलग period के लिए अलग जो है हमने coefficient का calculation किया है तो यह चीज़ दियान में रखनी है आपको अब हमें देखना है कि किस तरह से हम देखेंगे कि यह structural break किया parameter stable है या नहीं है ठीक है तो यहां पर null hypothesis के होती है कि यह क्या है stable है parameter क्या है यह stable है मैसा जी हम कर लेते हैं अब हमें f test का use करना है इसमें f test का use करके हम पता लगाएंगे कि यह stable है यह नहीं है ठीक है तो इसके लिए f test का हम कैसे use करेंगे जो पहले जैसे हम बात करते आ रहे थे तो f test का use करने के लिए f test equal to फिर वही residual sum of square restricted कर देंगे हम ठीक है restricted होगा तो residual sum of square की value ज्यादा होती है ऐसे भी ठीक है और residual sum of square के आ जाएगा unrestricted आ जाएगा ठीक है और upon degree of freedom k की number of parameter जो भी हम calculate कर रहे हैं ठीक है जितने भी parameter का calculation कर रहे हैं ठीक है और इसके बात क्या करेंगे यह आजाएगा raise is equal sum of square यह आजाएगा unrestricted ठीक है और इसकी degree of freedom थोड़ा लग से total आएगा n plus 2 दोनों का जो आ रहा है हमारा ठीक है उसका आ रहा है minus 2k ठीक है total हमारा जो पहले वाले sample में हमने किया पहले वाले period में किया कितना 15 साल का किया ठीक है फिर दूसरे में किया seven year के किया तो वो total हमारा क्या आ जाता है n1 plus n2 आ जाता है ठीक है अब यहां पर आप देखना है कि जो मैंने पूरा period के लिए ठीक है 20 जैसे 1975-76 से लेकर हमने जितना भी जो किया था कब तक किया था 1995-96 तक किया था तो इसको क्या बोलते है हम restricted बोलते है कि हमने क्या किया एक जो है equality वाला restriction लगा दिया कि सारे period में क्या है कि beta का value same है वो restriction हो गया एक तरह का तो यह जितना भी total period का जो हमारे पास आया हुआ है वो restricted है ठीक है और जब हमने दो period में तोड़ा तो वो क्या आ जाता है unrestricted आ जाता है ठीक है तो पहले period का unrestricted आ गया ठीक है तो rss के आ गया residual sum of square कैसे आएगा unrestricted का ठीक है यह आ जाएगा पहले period का residual sum of square प्लस दूसरे period का residual sum of square ठीक है यह दोनों को हम add करेंगे तब ही हमारा क्या आएगा total आएगा हमारा total ठीक है total residual sum of square unrestricted का यह चीज़ यहां रखने कई वार बच्चे यहां confusion हो जाते हैं कि उपर वाले को नीचे कर देते हैं और नीचे वाले को ऊपर कर देते हैं इसमें बिलकुल भी confusion नहीं होनी चाहिए ठीक है अब मैं एक example के थ्रूब यह आपको बताने के कोशिश करता हूं कि जैसे जैसे एफ टेस्ट का वैल्यू यहां पर मैं कर देता हूं कि जो हमारा total आ रहा है rss1 और rss2 फिल for example मैं मान लेता हूं तो वो हमारा वैल्यू आ रहा है कि एक का वैल्यू यह आ रहा है जैसे मैं ऐसे ही मान लेता हूं कि ऐसे आ रहा है 10 10 आ रहा है ठीक है और दूसरे का वैल्यू थोरी 10 ऐसे आ रहा है 10 7 0 यह 9 2 ठीक है 1 3 4 ठीक है और rss2 क्या रहा है मारा यह आ रहा है 641 7 4 3 0 9 ठीक है इन दोनों को टोटल करेंगे तो आपके बस कितना आएगा यह आ जाएगा 6 sorry यह sorry यह यहां पर थोड़ा गलती हो गई यह था 5 3 4 0 8 2 यह गुजराती में दिये गए है आप देख सकते है इनको ठीक है और यह टोटल करके दोनों का आएगा 641 यह पूरा calculated होता है ठीक है यह आगे यह आगे ठीक है और जो हमारे पार restricted का आ रहा था वो हमारे पास already दि करेंगा तो restricted का क्या था 107 यह restricted का है ठीक है 36 यह 70 और यह 901 और यह 40 माइनस unrestricted का कितना स्वरी अन unrestricted का कितना आ गया 64 जो हमने भी calculate किया 74 यह 30916 आ गया ठीक है यह आ गया और हमारी जो है number of parameter जो हमने calculate करें वो 2 है वो भी मैंने लिख दिया यह ठीक है अब इसके बाद हमें क्या करना है कि जो unrestricted हो भी फिर नीचे लिकना फिर यह 641174309 कर दिया मैंने ठीक है और इसका degree of freedom 18 आएगा ठीक है जिस तरह से n1 प्लस n2 के करेंगे तो 18 नहीं आएगा ठीक है क्योंकि फिर यह मैं यह बता देता हूं कि total कितने 22 है वो 2 के कितना आगया 4 आगया तो 18 नहीं बचा ठीक है तो इसका value calculate करेंगे आप तो यह आएगा 6.07 ठीक है तो और जो critical value है f test का आप table की value से देखोगे तो वो आएगा somewhere तो आपका table value कितना आएगा इसका table value आएगा table value आएगा 3.55 ठीक है तो इसका क्या मतलब है कि हम जो है तो हमारा critical value क्या है हमारी f test से ज्यादा है तो इसका क्या मतलब हो रहा है कि हमारी null hypothesis reject हो गई है ठीक है null hypothesis reject हो गई तो मतलब structural changes हुए है structural changes हुए है ठीक है तो हमारा f test का value greater than क्या आगे हमारा जो भी हमने जो भी जो f test का value निकाला था ये degree of freedom के और जो है n1 plus n2 minus 2 के इसके basis पे निकाला था तो ये क्या है मरवा 6.07 आ रहा है greater than 3.55 से ज्यादा आ रहा है तो ये क्या बता रहा है कि null hypothesis की structural changes नहीं हुए है ठीक है same ही है तो वो हम hold नहीं करती है तो structural changes हुए है ये बताता है ठीक है तो ये था बिल्कुल simple सा वीडियो था और बहुत ज्यादा important है exam में सीधा पूछा जाता है तो आप इसको once again go through कर सकते हैं आप exercise भी attempt कर सकते हैं okay thanks for watching